Sandwich तो आपने अपने घर में खाया ही होगा और बनाया ही होगा, पर जो आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ, ये एकदम अलग तरीके का सैंडविच है। दोस्तों, बहुत बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बना है ये सैंडविच और इसको मैंने एकदम अलग तरीके से तैयार किया है। तो चलिए एकदम नए तरीके के सैंडविच को बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बाउल में रखे हैं तीन उबले हुए आलू। आलूओं में डालेंगे हम एक बारीक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच amchur powder, एक चौथाई चम्मच garam masala. और सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिलाना है और मिलाते हुए इन सबको हमें अच्छे से स्मूथ कर लेना है। तो Stuffing यहाँ पर हमारी तैयार हो गई है। अब लिए है मैंने यहाँ पर ये ब्रेड। आप कोई भी ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये वाइट ब्रेड ली है और ब्रेड के ऊपर हम एक एक चम्मच हरी चटनी लगाएँगे। इसकी रेसिपी मैंने डाली है, आप देख सकते हैं। और चटनी को ब्रेड के ऊपर हमें अच्छे से फैला देना है। चटनी फैलाने के बाद ब्रेड के ऊपर हम दो दो चम्मच भर के Stuffing रखेंगे और Stuffing को मैंने बटर लगा लिया है, फैलाना है।
दोनों ब्रेड के ऊपर हमें अच्छे से Stuffing रखेंगे दूसरे पीस कटे हुए टमाटर और थोड़ी सी।
अब हम ब्रेड Stuffing फैलाने के बाद दो दो ब्रेड के हम ऊपर लगाएँगे बटर, गोल आकार में कटी हुई प्याज और कवर कर देंगे इनको हम अच्छे से। और ऊपर का जो हिस्सा है इस पे भी हम एक एक चम्मच बटर लगाएँगे। और चलिए इनको हम सेक लेते हैं। यहाँ पर तवा अच्छे से गर्म हो गया है। गरम गरम तवे पे हम ब्रेड को रखेंगे तो हमें उसी तरफ से रखना है जिस तरफ हमने बटर लगाया है। और दूसरे साइड हम एक चम्मच बटर और लगा देंगे। बटर लगाने के बाद ब्रेड को हमें दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए सुनहरा कलर होने तक अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पर फ्लेम को मैंने लो रखा है, लो फ्लेम पे ही इसको हम सेकेंगे जिससे कि ये अच्छे से कुरकुरा हो जाएगा। ये हो गए हैं सैंडविच यहाँ पर हमारे खाने के लिए तैयार। इनके करेंगे हम दो बराबर बराबर भाग। आप चाहें तो इन सैंडविच को चार बराबर भाग में भी काट सकते हैं। खाने के लिए इनको सर्व कीजिए आप टमाटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ। ये देखिए कितना बढ़िया यहाँ पर ये सैंडविच हुआ है बन के तैयार। दोस्तों, इस सैंडविच को आप एक बार ट्राई जरूर कीजिए। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है ये और खासकर ये रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आती है। इन सैंडविच को आप सुबह शाम बना के खा सकते हैं। सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।